ध्यान से देखिए इस फिश को। इस फिश के अंडे दुनिया में सबसे महंगे खाने के लिस्ट में आते हैं। एक केजी आपको लगभग 25 से 30 लाख रुपए पड़ सकता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पुनीत और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ food science के एक और नए वीडियो में। आज मैं आपको कैवियार के बारे में बताने वाला हूँ कि ये क्या होता है, ये इतना expensive क्यों होता है और इसको कैसे मैन्युफैक्चर करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो SBSCRIBE करना मत भूलिए, क्योंकि मैं ऐसे ही food और food के पीछे जो Science है उसके बारे में आपको बताता रहता हूँ। Caviar बेसिकली अनफर्टिलाइज्ड फिश के अंडे होते हैं जिनको रॉ खाया जाता है। इसको फिश रॉ भी कहते हैं। असली और बेस्ट क्वालिटी का कैवियार हमें वाइल्ड स्टर्जन फिश के स्पीशीज़ से मिलता है और ये स्पीशीज़ caspian sea में पाया जाता है जो कि रशिया और ईरान के बॉर्डर्स के पास होता है। और कई कैवियार के स्पीशीज़, कई स्टर्जन फिश के स्पीशीज़ हमें ब्लैक सी में भी पाए जाते हैं। स्टर्जन फिश की स्पीशीज़ में 27 डिफरेंट वेराइटीज़ होती हैं, पर इनमें से तीन ही बहुत पॉपुलर है और ये बेस्ट क्वालिटी के कैवियार प्रोड्यूस करती हैं। इनके नाम हैं बेलूगा, सेवरूगा और ऑस्टेरा। 100 से 150 साल पहले तक ये फ़िश बहुत ही कॉमन हुआ करती थी, पर धीरे-धीरे डैम्स बनने के कारण, ओवर फिशिंग के कारण और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स के कारण ये फ़िश धीरे-धीरे ख़त्म होने लगी और एक्सटिंक्ट होने तक पहुंच गई। सन 1900 के बाद ये कैवियार बहुत ही ज़्यादा expensive और रेयर हो गए। इसीलिए यूएन ने caspian sea से कोई भी कैवियार जो एक्सपोर्ट हो रहा है उस पर बैन लगा दिया ताकि कोई भी और स्टर्जन फिश ना मरे और एक्सटिंक्ट होने से बचे। धीरे-धीरे लोगों ने स्टर्जन फिश की ब्रीडिंग करवाना शुरू किया और इसीलिए अभी भी कैवियार हमें मिलता है। अब इसमें प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ब्रीडिंग करवाओ और ज़्यादा से ज़्यादा कैवियार प्रोड्यूस करो जिससे कि प्राइस कम हो जाए। पर इसमें एक प्रॉब्लम है, एक अच्छे स्टर्जन फिश को मैच्योर होने में 7 से 20 साल लग जाते हैं और beluga caviar या फिर beluga sturgeon फिश को 20 साल से ज़्यादा ही लग जाता है। और अब इमेजिन करो कोई भी ऐसे बिजनेस में जिसको 20 साल से चला रहे हो और प्रॉफिट नहीं आ रहा है, क्या आप उसको आगे बढ़ा पाओगे? और एक बार फिश के अंदर से एग्स निकालने के बाद उसको क्लीन करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और ये बहुत लेबर इंटेंसिव प्रोसेस है, इसीलिए बहुत कम लोग ही इसकी ब्रीडिंग करते हैं। अब कैवियार प्रोड्यूस कैसे किया जाता है? स्टर्जन फिश को सबसे पहले बेहोश किया जाता है। बेहोश करने के बाद इसके अंदर से एग सैक निकाला जाता है जिसमें बहुत सारे अंडे जुड़े हुए होते हैं और फिर इसको एक स्पेशल स्क्रीन से पास किया जाता है जिसकी मदद से अंडे सेपरेट हो जाते हैं एग सैक से और फिर इसको डिफरेंट डिफरेंट साइजेस में सेग्रीगेट या फिर सेपरेट किया जाता है। फिर इन एग्स के अंदर 3 से 10% तक सॉल्ट मिक्स किया जाता है और इसके बाद इसको ड्रेन आउट करने के लिए छोड़ दिया जाता है ताकि एक्सेस वाटर बाहर निकल जाए। इसके बाद इसको टिन कैंस में भरकर इसको डीप फ्रीज किया जाता है माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस तक। क्योंकि इसके अंदर सॉल्ट मिक्स है, ये फ्रोज़न नहीं बनता पर बहुत ही ज़्यादा चिल्ड रहता है। और ये भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये ध्यान देना ज़रूरी है कि ये ख़राब ना हो। सबसे महंगे कैवियार के अंदर 2.5 से लेकर 3.5 परसेंट तक सॉल्ट होता है, जिसकी वजह से ये बहुत जल्दी ख़राब होता है। ज़्यादा से ज़्यादा ये दो से तीन दिन तक ही रहता है और इसको मोलासल कहते हैं। जैसे जैसे सॉल्ट कंसंट्रेशन को बढ़ाया जाता है वैसे वैसे प्राइस थोड़ा कम होता जाता है, क्योंकि ये इसको लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं और इसको ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं। स्टर्जन फिश को छोड़कर दूसरे फिश के स्पीशीज़ के अंडे को भी प्रोड्यूस किया जाता है। इनको इमिटेशन कैवियार कहते हैं या फिर सिंपली फिश रो करके पुकारते हैं। इन, इनमें से सबसे बेस्ट और सबसे पॉपुलर फिश है वो है सालमन। सालमन के अंडे ब्राइट पिंक कलर के होते हैं और ये जापान में बहुत ज़्यादा खाए जाते हैं। इस फिश के अंडे को फेक कैवियार में भी ट्रांसफॉर्म किया जाता है। इसको कलर डाल के इसको ओरिजिनल कैवियार का नाम दे दिया जाता है और इससे हमें बच के रहना चाहिए। वैसे ही दूसरे फ़िश जैसे कि कार्प हो गए या फिर हेरिंग हो गया या फिर कॉड हो गया, इनके इस फ़िश के अंडे को भी बहुत ज़्यादा खाया जाता है। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया सीखा होगा कैवियार के बारे में। ऐसे ही food और food के बीच जो साइंस है उसे सीखने के लिए SBSCRIBE कीजिए FoodScience Channel को। धन्यवाद।